नमस्कार बहुत स्वागत है आपका जब परिशानियां पीछा न छोड़ रही हो जब आपको लगे कि आप लाग प्रयास के बाद भी परिशानियों से बाहर निकल ही नहीं पा रहे तब एक बार सनिवार के दिन ये महाप्रियोग चरूर कर लीजेगा क्योंकि ये हर तरह के घर के नकातमक उरजाओं का नास करता है तरखी के द्वार खोलता है और आपके लाइफ में अगर किसी का नजर गरावा है बुरी दरिश्टी है तंद्रमन्त क्रिया कोई करना चाता है तो उससे भी रख्षा करता है कैसे चली जानते हैं विश्टार से सनी वार के दिन कुछ विशेश प्रियोग किये जाएं रात में सोने के पहले तो आपको मन चाहा फल मिलता है आज हम आपके साथ बहुत सारी बाती सेयर करेंगे वीडियो के अन तक बने रही है और ये प्रिडिक्शन पूर्ण तयात जोतिस पर ही आधारित है तांतरी क्रियाएं कहीं नहीं है देखिए जीवन में परिशानी जिसके जीवन में नहीं है हर किसी के जीवन में किसी के लिए धन की परिशानी है किसी की मुस्किले संतान को लेकर है किसी की स्वास्त को लेकर है कुछ नो कुछ लगा ही रहता है लेकिन क्या इन परेसानियों से हार मानना उचित है या पिर इसका समाधान डूनना तो जोतिस में हर एक चीज की छोटी छोटी परेसानियों से बाहर निकलने के उपाई भी है आज हम उन्हीं उपाईयों पर चर्चा करेंगे सबसे पहली बात तो आप जब सुभा सुभा उठते हैं सोकर हम सुभा से ही सुरवात करते हैं एक नियम मना लें सबसे पहले अपने हथेलियों को देखें क्योंकि आपकी हथेली में सब कुछ है लक्षमी, स्रुसत्य, ब्रम्भा, हर कोई है अब उनको दोनों हथेली को देखें परणाम करें, हथेली को रगड़ें और फेस में लगा लें इससे क्या होगा? सकात्मा गुर्जा अब इसके बाद आप पहले चेक करें कि आपके नाक से कौन सी नाक से सांस चल रही है दाहिने नाक से या बाइन नाक से रही है उसी पैर को पहले जमीन पर रखें और फिर दूसरे पैर को रखें अब दिन की सुरुवात करें तो आपका पूरा दिन अच्छा भी देगा दूसरी बात जीवन में जो चाहिए धन सुक सम्रीदी यसमान सम्मान तो एक छोटा सा प्रियोग जरूर करें सुबह सुबह जब आप घर के मुख्य दर्वाजा खोलेंगे तो घर के चौकट में दो-चार बुन पानी जरूर दोनों साइट डाल दें आप अंदर ही खड़े रहिएगा और फिर आप आप अपने मुख्य दर्वाजे के बाहर जाड़ू तो लगवाते होंगे ना लेकिन सनिवार के दिन जाड़ू नालगवा कर पहले पाणी डलवा दे फिर जड़ो लगवाएं ऐसा करने से अगर किसी ने आपके उपर किसी भी तरह का तांतरी किरिया किया होगा तो वापस से उसी के पास चला जाएगा ये बहुत सिंपल उपाय है लेकिन है बड़े काम का आज मा के देखें धीरे धीरे आपका भाग य चेंज होने लगेगा धीरे धीरे घर में जीवन में खुजियां आने लगेंगी कई बार लोग बहुत सारे टोने टोटके तांतरी किरियाएं करते हैं लेकिन आप उन चीजों से बाहर नहीं आपाते आपको लगता है कि जैसे बहुत ज़्यादा आप उलज गया हैं अब इ एक लोटा पानी में एक चुटकी काला टेल डालकर हर सनी बार को अर्पित करें तो पित्तری दोस समाफ्त होता है रहु के तुचीकी पिडाएं समाफ्त होती है जीवन की हर कस्टी खतम हो जाते हैं ये भहुत सिंपल है यह तो आप करते ही ओंगे और अगर सनी बार के दिन आप फिटकरी मिलेवे पानी से या नमक मिलेवे पानी से पूछा लगवा है घर में तो इससे भी आपके घर में मालक्षमी का प्रवेस होता है घर के जगड़े लड़ाई उल्जने समाप्त हो जाती है चनी बार के दिन बहुत सारे उपाय होते हैं आज हम आपको एक छोटा स काया ही है मिरोगी काया यानि आपका स्वास्त तो ऐसे में एक छोटा सा प्रयोग करें सनिवार के दिन पीपल के नीचे तिल के तेल का दिपक जलाई है साम के समय सनिवार को याद रखिए तिल के तेल का दिपक अगर तिल का तिल ना हो तब सरसों के तेल में ही दो चार दा आने काला तिल डाल दें और दिपक जलाएं ऐसा करने से आपका स्वास्त अच्छा होता है साथ एक बाध्याई समाफ्थ होती है और अगर सनिबार के दिन आप अपने घर में जब आप दिया बाती करेंगे उसमें दो- Leg डाल कर पूरे घर में दिखाएं, तो ऐसा करने से घर में खुजियां आती है. मालक्ष्मी आती है. जीवन में जो परेशानी है वो समाप्त हो जाती है. चुकि इस दिन हनॐन जी की पूजा करने की अराधना करने का बीधान है कै कई बार क्या होता है न कि हरमान जी की पूजा करने तो हम बताएंगे एक और चोटा सा पड़ियों दिखे आप अगर चाहते हैं कि आपका अपना घर हो नया घर हो तब ऐसे में सनिवार के दिन एक छोटा का तेल मिला लें लोहे का एक दीपक लाकर उसमें जलाईए अगर लोहे का दीपक ना मिले तो मिट्टी के ही दीपक में लोहे के एक कील डाल दें और इसको जलाईए अब यह कहां जलाएंगे समी के पेड़ के नीचे इस दीपक को जब वो सांथ हो जाए जल के तब आप जल म में प्रभाहित कर दें लगातार आठ सनिवार ये उपाय खरें तो आपको अपना मकान का सपना आपका पूरा होगा घर खेदने की मनुकामना पुर्ण हो जाएगी बहुत सिंपल है कई बार होता है करजों से परिशान है मन्चाही परिशानी समस्याइं आपकी जो मन्चाही म को आप नीचे कर दें रूखा साइड उपर कर लें दो लोंग साबूत रखें किसी बहतेवे जल में इसको प्रभाहित कर दें और कहें कि है मेरे दुख आपको मैं यहीं छोड़े जा रहा हूं और फिर पीछे मुड़ कर ना देखें घर चले आएं आपकी जो भी समस्या है इस बहतेवे पानी में पान का पत्ता और लोंग के साथ बह जाएगा तो सनीवार के दिन ही यह प्रियोग आपको करना है अब एक और छोटा सा प्रियोग जो सनीवार के दिन भी आप कर सकते हैं क्या करेंगे अगर सनी राहु के तू की परिसानी हो तब एक तेल का उपाय क तिल का तिल का करना है क्या करेंगे हनुमान जी के मंदिर में जाकर उनको थोड़ा सा तेल और पित करें तेल यानि चैमेली का तेल में आपको दीपक जलाना है और सनी के मंदिर में जाएं तो तिल का तेल का दीपक जलाना है ऐसा करने से आपके जीवन की हरकस्ट दूर हो जाते हैं वैसे हर्मान जी के मंदिर में जवाब दीपक जलाईएगा तो उसमें दो लॉंग डाल दीजेगा मन चाही मुराद पूरी होती है यह तो बहुत सिंपल उपाय है चुकि आज हम बात कर रहे हैं घर के मुखे दरवाजे से फिक दे सनीवार की राथ ताकि जीवन के हरकस्ट मिट जाए तो आखिर सनीवार की राथ ऐसे कौन से प्रयोग है जो धन को बढ़ाने वाले हैं जीवन में मान समन खुसिया लॉटाने वाले हैं इस दिन दो प्रयोग किये जाते हैं एक धन के लिए एक बुरे ब्यक्तियों से रक्षा के लिए बुरी सोच वालों से रक्षा के लिए निगेटिव एनर्जी से रक्षा के लिए तो चलिए आज हम जानेंगे सबसे पहले एक छोटा सा प्रयोग अगर आप करजों से परेसान है उसके बाद हम बात करेंगे इस टॉपिक पर भी तो एक छोटा सा प्रियोग करें देखिए आपको ये प्रियोग सुक्रवार की रात साम में ही आप इसको ले आईए ये है सुखा वर नारियल का गोला आपके पास होगा नहीं है तो मार्किर से ले आए अब इसको कट करें पीछे मिट्टी में गढ़ा करके दवा दें और बीना पीछे मुड़े वापस चले हैं तीन सनी बार लगातार करें करजों की समस्या से मुक्ति मिल जाएगा और आप करज आपका जितना भी करज है धीरे धीरे पैसे आने लगेंगे करज की समस्या से राहत मिलेगी तो हम सनी बार के रात की देखिए रात में सूने के पहले चोटा सप्रियोग करें एक लॉंग ले लें आपके घर में जितने भी सदस्या सबके सर से उल्टा तीन वार लें सबको टच कर लें अपने बाइंहांत में रख कर घर से उत्तर दिसा की और फेक दें ऐसा करने से आपके जो जीवन में धन की समस्या है वो समाप्त हो जाएगी और अगर सनी बार के रात में आप जब दीपक जलाएंगे उसमें अगर एक चुटकी पीला सरसूं डाल के जलाएं तो अत्रित आत्माएं निगेटिव उड़ जाएं सांथ हो जाएंगी और मालक्षमी परसन्न होंगी अगर देते थे ताकि जो बुरी चीजें हैं वो उनके घर से दूर है तो यह परियोग आपको जरूर करना चाहिए ताकि घर में खुसियां लोटा है फिलाल आप से भीजा लेंगे हर हर महादेव धन्यवाद जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें अ झेंगारी शोरा में है, करता करें ले तो महादेव दोंपको जएको बनाप दोयगे वोगे हो और क्लगारी और में ति एक्तूर अपक दोली है जुछ activity जएग चाहए है से दोपसक्त सब्स एक कर दोछ आईबूमार्ल आईब को दोटे हैं तो महादेशाने कि ऊढ़े हैं